हर्याना के हिसार में आज पूलिस द्वारा 1500 से अधिक लोगों को मास्क वित्रित किये गए आपको बता दे कि ट्रैफिक पूलिस इंस्पेक्टर शमशेर सिंग के निकितु में हिसार के लोगों के लिए मास्क बाचे गई उन्होंने मोके पर बताया कि कोविड-19 महामारी को लेखते हुए मास्क लगाना बहुत ही जरूरी है इसलिए बच्चे बुजूर्ग महिलाएं घर से निकले तो मास्क लगा कर निकले ट्रैफिक इंचार शमशेर सिंग ने बताया कि हिसार में आज 1500 से अधिक लोगों को मास्क बाचे गए हैं उन्होंने बताया कि यह कारिये हिसार के पुलिस अधिक्षक गंगा रामपुनिया मार्ग दर्शन पर किया गया है यह अभियान लगातार दो दिन तक चलाया गया हिसार के सभी चोंक चुराहें वो मुखे बाजारों सहित अन्य स्थानों पर लोगों को मास्क बाचे गए उन्होंने बताया कि सभियान के तहत कुछ लोग ऐसे भी पाए गए थे जिन में बुजुर्ग महिलाएं वह बच्चे भी शामिल थे जिनोंने मास्क नहीं लगाया हुआ था उन्होंने बताया कि कुछ दमपत्ती ऐसे भी मिले जिनोंने खुद तो मास्क लगाया हुआ था प्रंतु बच्चे के मुव पर मा चुको भी मास्क बाटे। चुको भी मास्क बचने के लिए मास्क को लगाना बहुत जुरूरी है। अब तक 1500 के क्रीब मास्क लगाए गए है। हमारी ट्राफिक पुलिस हाइवे पर शहर में बिन्विन सतलों पर जाकर मास्क बान रही है। और मास्क लगाने के बारे में अवैरनेस भी कर रही है। माबाब लगाई हुए थे या बच्चे नहीं लगाई हुए थे हमने उनको रोक के मास्क लगाने के लिए उनको का भी आप बच्चों को भी बहुत जुरूरी है। फनको बच्चे को मास्क लगाने के बच्चे को लगाई है। इनके बहुत जुरूरी है। इसलिए हमें धम जितना हो सकें उतना इनकी पालन को पालन को सरिकार करें और इनका तहा माने और यह जो हमारे लिए कर रहे हैं हमें गरों की बाद है कि हमारे लिए पूलिस ने इतना कुछ किया है ऐसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद झाल झाल झाल